नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज अपन बात करने वाले हैं cheston cold tablet के बारे में। cheston cold tablet को मशहूर कंपनी सिप्ला लिमिटेड बनाती है, जिसकी जो प्राइस है वो है छियालीस रुपये पचहत्तर पैसे पर स्ट्रिप। इसमें जो कंटेंट डाला गया है वो है cetirizine dihydrochloride पांच M G, phenylephrine hydrochloride दस एम जी और paracetamol होता है इसमें तीन सौ पच्चीस एम जी। इसका यूज आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ये टेबलेट आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। cheston cold tablet एक एंटी कोल्ड टेबलेट है जिसे सर्दी जुकाम और बुखार में यूज किया जाता है। ये बहुत ही पॉपुलर टेबलेट है। अगर आपको बार बार सर्दी हो जाती है, बार बार बदलते मौसम की वजह से या धूल मिट्टी की एलर्जी की वजह से आपको सर्दी खांसी हो जाती है, तब इस टेबलेट का यूज आपको काफी आराम दिलाएगा। और भी आपको बंद नाक की समस्या है, नाक बहना, आंखों में खुजली चलना या फिर आंखों से पानी आने की समस्या है, गले में खराश है, गले में दर्द, जलन या चुभने जैसा लग रहा है या फिर कुछ भी निगलने में परेशानी हो रही है, तब भी ऐसे में इस टेबलेट का यूज आपको काफी ज्यादा आराम दिलाएगा, आपके लिए काफी ज्यादा इफेक्टिव है। साथ ही आपको हाथ पैरों में दर्द है, सर दर्द की समस्याएं, आपको कंजेशन या स्टिफनेस की प्रॉब्लम्स हैं, आपको छींकें आ रही हैं, बदन दर्द कर रहा है, हे फीवर है या फिर आपको सूखी खांसी चल रही है, तब भी ऐसी सभी समस्याओं में इस टेबलेट का यूज आपको काफी ज्यादा आराम दिलाएगा। इस टेबलेट में जो सिट्राजिन है वो एक एंटी एलर्जिक है, जो एलर्जी के लक्षण जैसे खुजली चलना, एलर्जिक राइनाइटिस जैसी समस्याओं में आराम देता है। paracetamol एक एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक है जो ब्रेन में उन केमिकल मैसेंजर की रिलीज को रोकता है जो दर्द और बुखार का कारण बनते हैं। और phenylephrine एक नजल डिकंजेस्टेंट है, यानी ये बंद नाक की समस्या में आराम देता है। ये आपके बंद नाक को खोलने का काम करता है। ये टेबलेट आपके म्यूकस यानी आपका जो बलगम है उसको पतला और ढीला कर देती है, जिससे ये खांसी के साथ बाहर निकल जाता है और आपको इस म्यूकस की वजह से जो होने वाली समस्याएं जैसे सांस संबंधी समस्याएं या फिर खांसी चलना अगर आपको हो रहा है या फिर जकड़न की समस्याएं, तो ऐसी समस्याओं में आराम मिल जाता है। कई बार डॉक्टर्स इस टेबलेट के साथ आपको कुछ एंटीबायोटिक दवाएं लेने की भी एडवाइस देते हैं, जिससे कि आपको तुरंत और बेहतर फायदा मिले। बात कर लेते हैं इस टेबलेट का सावधानी के बारे में। तो अगर आपको लीवर डिसीज है, किडनी डिसीज है या फिर आप प्रेग्नेंट लेडी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तब ऐसी सभी कंडीशंस में इसका यूज करने से पहले आप डॉक्टर्स को अपनी कंडीशंस के बारे में जरूर बताएं, उसके बाद आप इसका यूज करें। बात कर लेते हैं इसका डोज के बारे में। तो इसका जो नॉर्मल डोज है वो है एक एक टेबलेट सुबह शाम भोजन के बाद में, पर अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस के अनुसार इसका अलग अलग डोज हो सकता है। तो बेटर यही रहेगा कि जितना और जैसे आपको डॉक्टर बताएं वैसे आप इसका यूज कर लें। अब बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो है चक्कर आना, नींद आना, मुंह सूखना, थकान फील होना और आपके पेट में गड़बड़ी हो सकती है। वैसे साइड इफेक्ट कुछ टाइम लेते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर आपको इनके अलावा भी कोई अदर कंडीशन क्रिएट होती है या फिर यही साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक बने रहते हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज बंद करके तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thankyou.